स्वच्छता का पंच लगाने के बाद अब इंदौर में सफाई मित्रों को नियमित करने और प्रोत्साहन देने की मांग उठने लगी है, जहां विधायक आकाश विजयवर्गीय ने इसे लेकर नगरीय प्रशासन मंत्री को एक पत्र भी लिखा है। वहीं नगरीय प्रशासन मंत्री भूपेंद्र सिंह ने विधायक आकाश विजयवर्गीय के सुझाव पर विचार करने की बात कही है। देखिए खास रिपोर्ट। कर्मवीर सफाई मित्रों को नियमित करने और प्रोत्साहन देने की उठी मांग। MLA आकाश विजयवर्गीय ने लिखा नगरीय प्रशासन मंत्री को पत्र। नगरीय प्रशासन मंत्री भूपेंद्र सिंह ने कही सुझाव पर विचार करने की बात। विधायक आकाश के सुझाव पर नगरीय प्रशासन मंत्री ने जताई सहमति। स्वच्छता के मामले में इंदौर को लगातार पांच बार देश में नंबर वन का स्थान दिलाने वाले कर्मवीर सफाई मित्रों के नियमितीकरण और प्रोत्साहन की मांग अब उठने लगी है। जहां इसी मांग को लेकर विधायक आकाश विजयवर्गीय ने एक पत्र नगरीय प्रशासन मंत्री भूपेंद्र सिंह को भी लिखा था, जिसमें उन्होंने सफाई कर्मियों को नियमित करने और प्रोत्साहन देने की मांग नगरीय प्रशासन मंत्री से की थी।
देखिए मेरी विधानसभा में बड़ी संख्या में नगर निगम के स्वच्छता मित्र रहते हैं। अ, और मैं जब भी उनके बीच में जाता था तो उनकी एक मांग काफ़ी समय से आ रही थी। अ, मैंने पहले भी अपने स्तर पे प्रयास किया था और अभी मुख्यतः जो तीन मांगों के लिए मैंने कार्यक्रम में मंच से भी बात रखी थी और माननीय हमारे नगरीय प्रशासन मंत्री भूपेंद्र सिंह जी को पत्र भी लिखा है। मुख्यतः तीन मांगे जो है वो ये है, पहला तो कि जो महिला कर्मचारी है जिसकी ड्यूटी जैसे सुबह छः से दो की रहती है यदि, तो वो सुबह साढ़े चार पाँच बजे उसको घर से निकलना पड़ता है और घर आते आते उसको चार पाँच बज जाती है। तो आ, उन लोगों की मांग थी कि आ, तीन किलोमीटर के दायरे में महिला कर्मियों की ड्यूटी रहे, जिससे उन्हें आने जाने में सहूलियत हो और अपना काम करके समय पर घर पहुंच सकें। एक ये पॉइंट था। दूसरा आ, मेरा निवेदन आपके माध्यम से भी है और माननीय नगरीय प्रशासन मंत्री जी से, ज़रूरत पड़ेगी तो माननीय मुख्यमंत्री जी से भी बात करूंगा कि पाँच पाँच कम से कम पाँच पाँच हज़ार, बाकी तो हमारे मुख्यमंत्री जी बड़े संवेदनशील और दिलेर हैं तो उम्मीद है और ज़्यादा भी कर सकते हैं, आ, मगर कम से कम पाँच पाँच हज़ार रुपये का की प्रोत्साहन राशि सभी स्वच्छता मित्रों के खाते में डाली जाए। और तीसरा नियमितीकरण का था। आ, कल मैं इसके लिए आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि कल 25 तारीख को मैं भोपाल जा रहा हूं और माननीय नगरीय प्रशासन जी से, नगरीय प्रशासन मंत्री जी से पर्सनली इन तीनों विषयों के लिए चर्चा भी करूंगा कि जल्द से जल्द इनका उत्साहवर्धन हो। इसके लिए मैं कल नगरीय प्रशासन मंत्री जी से पर्सनली चर्चा भी करने वाला हूं।
वहीं विधायक आकाश विजयवर्गीय की इस मांग पर सहमति जताते हुए नगरीय प्रशासन मंत्री भूपेंद्र सिंह ने जल्द ही इस सुझाव पर विचार करने की बात कही है।
नहीं, निश्चित रूप से जो आकाश विजयवर्गीय जी ने जो बात कही है, मैं उस बात से सहमत हूँ।
लगातार पांचवीं बार इंदौर पहले स्थान पर देश में आया है और अगर उसमें देखें तो सबसे ज़्यादा परिश्रम वहाँ के जो सफाई कर्मी है उनका ही सबसे अधिक परिश्रम है और इसलिए इस बारे में हम लोग विचार करेंगे। उनके अच्छे काम को देखते हुए हम लोग पूरी कोशिश करेंगे कि उनको नियमित करें और अच्छा वेतन उनको मिले।
कुल मिलाकर देखा जाए तो स्वच्छता का पंच लगाने के बाद अब सफाई मित्रों को नियमित करने की मांग एक बार फिर उठने लगी है, जहां अब जल्द ही सरकार भी इस मांग पर विचार करने की तैयारी कर रही है। Bureau report, MP news TV, Indore.